दोस्तों नमस्कार, यह है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे हिंदी साहित्य का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक आचार्य रामचंद्र शुक्ल की आलोचना पद्धति। दोस्तों आचार्य रामचंद्र शुक्ल हिंदी आलोचना के युग पुरुष हैं, क्योंकि हिंदी आलोचना का वास्तविक सूत्रपात आचार्य शुक्ल ने ही किया। भाषा के गुण, दोष, रस, अलंकार आदि सभी आधारों पर इन्होंने रचनाओं का मूल्यांकन किया। उनकी आलोचना परक रचनाओं के कारण हिंदी समालोचना ने नए युग में पदार्पण किया। हिंदी साहित्य की किसी एक विधा को कभी किसी साहित्यकार ने इतना प्रभावित नहीं किया जितना कि आचार्य शुक्ल ने किया। आचार्य शुक्ल ने सैद्धांतिक और व्यवहारिक दोनों प्रकार की आलोचनाओं के नए प्रतिमान गढ़े हैं। आज की वीडियो में हम इसी के संबंध में पढ़ेंगे। दोस्तों आप इसका pdf भी डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो आचार्य रामचंद्र शुक्ल की आलोचना पद्धति। दोस्तों आचार्य रामचंद्र शुक्ल हिंदी समीक्षा के केंद्रीय पुरुष और इतिहास पुरुष कहे जाते हैं, जिनकी समीक्षा पद्धति कई दृष्टियों से बेहद संश्लिष्ट है। उन्होंने व्यवहारिक और सैद्धांतिक दोनों ही प्रकार की समीक्षाओं पर बल दिया। आइए जान लेते हैं आचार्य शुक्ल के सैद्धांतिक समीक्षा के प्रमुख पक्ष। शुक्ल जी की आलोचना दृष्टि जिस आलोचना पद्धति पर आधारित है उसे तार्किक, विश्लेषणात्मक और निगमनात्मक विधि कहा जाता है। इसके अतिरिक्त पश्चिमी साहित्यकार तेन के प्रत्यक्षवाद अथवा विधेयवाद का स्पष्ट प्रभाव उनकी समीक्षा पद्धति पर है। इसमें किसी रचना का मूल्यांकन जाति, वातावरण तथा क्षण तीनों आधारों पर किया जाता है। यानी डॉक्टर आचार्य रामचंद्र शुक्ल की जो आलोचना दृष्टि है वह तार्किक, विश्लेषणात्मक और निगमनात्मक विधि कही जाती है। और इसके अतिरिक्त पश्चिमी साहित्यकार तेन के प्रत्यक्षवाद और विधेयवाद का स्पष्ट प्रभाव उनकी समीक्षा पद्धति पर है। और विधेयवाद या प्रत्यक्षवाद का मूल जो सिद्धांत है वो ये है कि इसमें किसी रचना का मूल्यांकन जाति, वातावरण तथा क्षण तीनों आधारों पर किया जाता है। शुक्ल जी की सैद्धांतिक समीक्षा में रसवाद तथा मंगलवाद दोनों साथ-साथ उपस्थित हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण है। शुक्ल जी की सैद्धांतिक समीक्षा में रसवाद तथा मंगलवाद दोनों साथ-साथ उपस्थित हैं। उन्होंने रसवाद की नई दृष्टि से व्याख्या अपनी पुस्तक रस मीमांसा में किया और कहा कि हृदय में लोक हृदय के लीन होने की दशा ही रस दशा है। महत्वपूर्ण कोटेशन है, हृदय में लोक हृदय के लीन होने की दशा ही रस दशा है। पारंपरिक रसवाद में आई संकीर्णता को आचार्य शुक्ल ने पुनः लोक मंगलवाद से जोड़ा और इसके अतिरिक्त उन्होंने रस विवेचन के सिद्धांत में साधारणीकरण को अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान दिया और साधारणीकरण की व्याख्या में उन्होंने रसात्मकता की मध्यम कोटि का भी जिक्र किया, इस बात की व्याख्या करती है कि कभी-कभी नायक के विरोधी पक्ष के प्रति सहानुभूति क्यों उत्पन्न होने लगती है। इसका मूल कारण साधारणीकरण की व्याख्या में उन्होंने जो रसात्मकता की मध्यम कोटि का उल्लेख किया है, उसके कारण कभी-कभी नायक के विरोधी पक्ष के प्रति भी सहानुभूति उत्पन्न होने लगती है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के सैद्धांतिक समीक्षा के जो प्रतिमान या मानक निर्धारित किए हैं उसके बारे में जान लेते हैं। सबसे पहला मानक या प्रतिमान है कि उन्होंने कविता को भाव योग माना और उसे ज्ञान योग और कर्म योग के समकक्ष रखा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल की सैद्धांतिक समीक्षा के प्रतिमान हम पढ़ रहे हैं। इसमें जो पहला मानक या प्रतिमान है, उन्होंने कविता को भाव योग माना तथा उसे ज्ञान योग और कर्म योग के समकक्ष रखा। दूसरा प्रतिमान ये है कि कविता या साहित्य का प्रयोजन व्यक्ति की संकीर्ण भावनाओं को समष्टि की भावनाओं में लीन करना है। बहुत ही महत्वपूर्ण है। कविता या साहित्य का जो उद्देश्य होता है वो व्यक्ति की संकीर्ण या तुच्छ भावनाओं को समष्टि या समाज या लोक की भावनाओं में लीन करना है। तीसरा है कि प्रबंध काव्य का महत्व मुक्तक काव्य से अधिक होता है। इसका कारण बताते हुए उन्होंने कहा क्योंकि रस योजना और लोक मंगल की दृष्टि से प्रबंध काव्य में विस्तृत संभावनाएं होती हैं, जबकि मुक्तक काव्य में कम। इसलिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने प्रबंध काव्य को मुक्तक काव्य से अधिक महत्वपूर्ण माना है। चौथा जो प्रतिमान है वो ये है कि उन्होंने कविता में बिंबों को पर्याप्त महत्व दिया और कहा कि कविता में अर्थ ग्रहण ही पर्याप्त नहीं होता है, बिंब ग्रहण भी पर्याप्त होना चाहिए। यानी महत्वपूर्ण है, उन्होंने कविता में बिंबों को पर्याप्त महत्व दिया और कहा कि कविता में अर्थ ग्रहण ही पर्याप्त नहीं होता है, बिंब ग्रहण भी होना चाहिए। पांचवा प्रतिमान है कि उन्होंने कविता में स्पष्टता के महत्व को महत्व दिया और प्रतीकवाद और रहस्यवाद को खारिज कर दिया। कविता में स्पष्टता या सटीकता को उन्होंने महत्व दिया है कि चीज़ें क्लियर होनी चाहिए, इसलिए कविता में उन्होंने प्रतीकवाद और रहस्यवाद को खारिज कर दिया था। इसके अलावा अलंकारों के सीमित प्रयोग को उन्होंने वांछनीय माना और कहा कि जिस प्रकार कुरूप स्त्री आभूषणों को पहन लेने पर सुंदर नहीं हो जाती, उसी प्रकार अलंकारों के प्रयोग से सौंदर्य नहीं उत्पन्न होता है, इसलिए अलंकारों का सीमित मात्रा में प्रयोग किया जाना चाहिए। इसके अलावा आचार्य रामचंद्र शुक्ल के सैद्धांतिक समीक्षा का जो अगला प्रतिमान है वो ये है कि आचार्य शुक्ल मानते हैं कि कविता में नाद सौंदर्य होना चाहिए और पारिभाषिक शब्दों के प्रयोग से कवि को बचना चाहिए, क्योंकि इसे अप्रतीत्व दोष उत्पन्न होता है।
आठवां प्रतिमान ये है कि काव्य की दृष्टि से उन्होंने लोक मंगल की साधना की प्रस्तुति पर अधिक बल दिया, यानी वो काव्य या साहित्य सबसे अच्छा माना जा सकता है जिसमें जनता के हित और कल्याण की बात की जाती है। और सैद्धांतिक समीक्षा का जो नौवां प्रतिमान है वो ये है कि गद्य के संबंध में उन्होंने कहा कि गद्य यदि रचनाकार की कसौटी है तो निबंध गद्य की कसौटी है। उसमें भी वे वैचारिक निबंधों को सबसे महत्वपूर्ण मानते हैं और उसको वरीयता देते हैं। सैद्धांतिक समीक्षा के प्रतिमानों के समझने के बाद आइए देख लेते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल के व्यवहारिक आलोचना पद्धति क्या है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल की व्यवहारिक आलोचना जिन ग्रंथों के माध्यम से व्यक्त हुई है उसमें जो ग्रंथ हैं जायसी ग्रंथावली, भ्रमर गीत, तुलसीदास और हिंदी साहित्य का इतिहास। उनके व्यवहारिक आलोचना की प्रमुख मान्यताएं जो हैं वो इस प्रकार हैं। पहला है कि शुक्ल जी ने सिद्धनाथ साहित्य को साहित्य के क्षेत्र से बाहर निकाल दिया था, क्योंकि उनकी दृष्टि से उसमें सांप्रदायिक मान्यताओं का प्रचार मात्र था, न कि साहित्यिक रसात्मक अनुभूति। यानी व्यवहारिक जो समीक्षा है रामचंद्र शुक्ल की, वो उनके जो प्रमुख ग्रंथ हैं जायसी ग्रंथावली, भ्रमर गीत, तुलसीदास और हिंदी साहित्य का इतिहास, इन ग्रंथों में दिखती है। उसके आधार पर हम उनके व्यवहारिक आलोचना के बारे में समझ सकते हैं। व्यवहारिक आलोचना का पहला बिंदु है कि शुक्ल जी ने सिद्धनाथ साहित्य को साहित्य के क्षेत्र से बाहर निकाल दिया था, क्योंकि उनकी दृष्टि से उसमें सांप्रदायिक मान्यताओं का प्रचार था, न कि साहित्यिक रसात्मक अनुभूति। विद्यापति की समीक्षा करते हुए उन्होंने श्रृंगार और आध्यात्मिकता के मिश्रण की कठोर आलोचना की है। विद्यापति मैथिली का भी हैं और उन्होंने श्रृंगार और भक्तिपरक रचनाएं की हैं, लेकिन विद्यापति की आलोचना करते हुए उन्होंने श्रृंगार और आध्यात्म के मिश्रण की कठोर आलोचना की है। उन्होंने कहा है कि आध्यात्मिक रंग के चश्मे आजकल बहुत सस्ते हो गए हैं, उन्हें चढ़ाकर कुछ आलोचकों ने विद्यापति के पदों को आध्यात्मिक संकेत बताया है, वैसे ही जयदेव के पदों को भी। तीसरा बिंदु है व्यवहारिक समीक्षा का, वो ये है कि प्रत्यक्षवादी दृष्टिकोण से उन्होंने भक्ति आंदोलन के उद्भव की समीक्षा की तथा भक्ति आंदोलन को इस्लामी आक्रमण से उत्पन्न हिंदू जाति की हताशा का परिणाम बताया था। प्रत्यक्षवादी या विधेयवादी दृष्टिकोण से वे भक्ति आंदोलन के उद्भव की व्याख्या करते हैं और भक्ति आंदोलन को इस्लामी आक्रमण से उत्पन्न हताशा का परिणाम उन्होंने बताया है। इसके अलावा उन्होंने भक्तिकाल के चारों प्रमुख कवियों पर लिखा है। वे तुलसी की साहित्यिक रचनाशीलता को सर्वोच्च महत्व देते हैं। तुलसीदास की साहित्यिक रचनाशीलता को आचार्य शुक्ल सर्वोच्च महत्व देते हैं। जायसी के सर्ववादी रहस्यवाद की प्रशंसा करते हैं और सूर के भाव प्रेरित वक्रता की सराहना करते हैं तथा कबीर के साहित्यिक महत्व को स्वीकार करते हुए भी उनकी काव्यात्मक क्षमता पर प्रश्न चिन्ह लगा देते हैं।
पांचवा जो बिंदु है व्यवहारिक समीक्षा का, वो ये है कि रीतिकालीन कवियों में उन्होंने केशव के उक्ति वैचित्र और बिहारी के जीवन दृष्टि की आलोचना की तथा घनानंद की संवेदन क्षमता और भाषा की प्रशंसा की है। इसके अलावा आधुनिक काल के संबंध में वे भारतेंदु मंडल के साहित्यिक सामाजिक योगदान के प्रशंसक हैं। द्विवेदी युगीन काव्यधारा उन्हें अत्यंत प्रिय है। महावीर प्रसाद द्विवेदी के स्थापित भाषाई अनुशासन की उन्होंने प्रशंसा की, किंतु छायावाद के संबंध में वे स्पष्ट मान्यता नहीं रख सके। छायावाद काव्य उनको पूरी तरह प्रतीकवाद और रहस्यवाद नजर आता है, इसलिए वे छायावाद के काव्य कला का या उसको महत्वपूर्ण, उसके बारे में महत्वपूर्ण टिप्पणी या समीक्षा नहीं कर सके। इन सभी विशेषताओं के होते हुए भी आचार्य शुक्ल जी के आलोचना पद्धति में कुछ कमियां भी हैं। शुक्ल जी प्रबंध को अधिक महत्व देते हैं। जैसे प्रबंध को अधिक महत्व देने के कारण वे मुक्तक को उस तरह का महत्व नहीं दे पाते हैं। इसी कारण सूर और कबीर को उतना महत्व नहीं मिल पाया है जितना तुलसी और जायसी को। तो ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल के आलोचना पद्धति की कमियां हैं, जिसमें शुक्ल जी प्रबंध को अधिक महत्व देते हैं, जिसके कारण वे मुक्तक को उतना महत्व नहीं दे पाए हैं। इसी कारण सूरदास और कबीरदास को उतना महत्व नहीं मिल पाया जितना तुलसी और जायसी को मिला है। आचार्य शुक्ल पारंपरिक अभिजात्य संस्कारों से मुक्त नहीं हो पाए थे, अतः उनके, उनमें जो कबीर के काव्य में वह महानता नहीं दिखाई दी जो बाद में आचार्य द्विवेदी देख सके। क्योंकि शुक्ल जी की पद्धति प्रत्यक्षवादी और विधेयवादी है, जिसके कारण वे परंपरा, इतिहास और रचनाकार के व्यक्तित्व को यथेष्ट महत्व नहीं दे पाए हैं और कबीर की अखड़ता में नाथ पंथ का प्रभाव और भक्ति आंदोलन की परंपरा में पहले से चली आ रही परंपरा को इस कारण पर्याप्त महत्व नहीं मिल पाया है। यानी कबीर की जो अखड़ता है उसमें नाथ पंथ का प्रभाव है और भक्ति आंदोलन की परंपरा पहले से चली आ रही परंपरा का विकास है, स्वतः स्फूर्त विकास है, न कि इस्लामी आक्रमण से उत्पन्न हताशा का परिणाम। इस्लामी आक्रमण से उत्पन्न हताशा उसमें एक कारक हो सकता है, लेकिन भक्ति आंदोलन एक निरंतरता और स्वतः स्फूर्त आंदोलन का विकास है। रहस्यवाद और प्रतीकात्मकता के प्रति उनका दृष्टिकोण अत्यंत विरोधी रहा है और इसी कारण छायावाद जैसा साहित्यिक आंदोलन गलत मूल्यांकन का शिकार हो गया था। इसके अलावा आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने साहित्य को स्वदेशी और विदेशी में विभाजित किया था और इस कारण से जायसी के प्रेम और कबीर के भावनात्मक रहस्यवाद को उन्होंने अभारतीय घोषित कर दिया था। तुलसीदास को वे भारतीय प्रेम पद्धति का सच्चा प्रतिनिधि मानते हैं, जो कि औचित्यपूर्ण प्रतीत नहीं होता है। इसके अलावा गद्य विधाओं का उन्होंने पर्याप्त महत्व दिया। गद्य विधाओं को आचार्य शुक्ल ने पर्याप्त महत्व दिया और निबंधों को गद्य का सर्वश्रेष्ठ मानक माना। निबंधों को वो श्रेष्ठ मानते हैं। अपने समकालीन साहित्य से वे प्रायः कटे रहे और उन्होंने न तो प्रगतिवाद पर कुछ लिखा और न प्रेमचंद के उपन्यासों पर।
दोस्तों, समग्र रूप में कहा जा सकता है कि आचार्य शुक्ल ने हिंदी आलोचना के क्षेत्र में वैसा ही क्रांतिकारी परिवर्तन किया जैसा प्रेमचंद्र ने कहानी और उपन्यास के क्षेत्र में किया था और जयशंकर प्रसाद ने नाटकों के क्षेत्र में। उन्होंने साहित्य को रीतिवादी मानसिकता से मुक्त किया और पहली बार सैद्धांतिक और व्यवहारिक समीक्षा का समन्वय भी किया। रस जैसे वैयक्तिक तत्व को समष्टि से जोड़कर उसके सामाजिक पक्ष को उभारा और उन्होंने समीक्षा में संस्कृत और अंग्रेजी के समीक्षा प्रतिमानों का समन्वय किया। यही कारण है कि आज भी आचार्य शुक्ल हिंदी आलोचना के आधार स्तंभ माने जाते हैं। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो हिंदी आलोचना के क्षेत्र में आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जो स्थान है और आचार्य रामचंद्र शुक्ल की आलोचना पद्धति। दोस्तों, वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें।